हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? FD क्लास में आप सबका स्वागत है। आज की क्लास तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम, ठीक है, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड जो एमसीक्यू है, जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, कुछ एमसीक्यू पे आज चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करें आज की क्लास। तो नर्वस सिस्टम के बारे में जान लेते हैं कि देखिए, हमारे शरीर का अगर हम कंप्यूटर की बात करें, किसे कहा जाता है हमारे शरीर का कंप्यूटर? किसे कहा जाता है? ब्रेन को कहा जाता है, है ना। मस्तिष्क को हमारे बॉडी का कंप्यूटर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जितने भी डाटा होते हैं, जितने भी मनन चिंतन विचार, ये जितने भी चीज़ें होती है, ठीक है, तो इस चीज़ का कंट्रोल, इस चीज़ का नियंत्रण कहाँ होता है? सभी चीज़ों का मस्तिष्क में होता है, मस्तिष्क के द्वारा होता है, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत आता है तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत, है ना। किसी के बारे में किसी चीज़ को सुनना, महसूस करना, फील करना, ये सारी चीज़ें जो है हमारे मस्तिष्क के द्वारा क्या किया जाता है? नियंत्रण किया जाता है। तो आज कुछ ऐसे ही क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। इसी लेवल का, इसी टाइप्स जो क्वेश्चन रहता है वो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि सभी को पता है, ठीक है, सभी को पता है कि तंत्रिका तंत्र क्या है, जिस तंत्र के द्वारा विभिन्न अंगों का क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है। किसी चीज के बारे में हंसना, किसी चीज के बारे में रोना, किसी चीज के बारे में बोलना, है ना, या आ, किसी चीज के बारे में विचार करना, ये सारी जो चीजें हैं, है ना, मतलब ये कहा जाए कि विभिन्न अंगों का, ठीक है, हाथ पैर जितने भी हमारे शरीर में अंग दिए गए हैं, ठीक है, चाहे आंख की बात हो, कोई भी किसी भी अंग की बात हो, सभी अंगों का क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है, ठीक है, नियंत्रण किया जाता है अंगों का, है ना, और वातावरण में सामंजस्य स्थापित होता है। तो इसे ही क्या कहा जाता है, इसे ही कहा जाता है तंत्रिका तंत्र। इसे क्या कहा जाता है, तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम कहा जाता है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो कार्य रहता है, है ना, आपके एग्जाम में वही पूछे जाते हैं बार बार कि तंत्रिका तंत्र के अंदर में जितने भी फंक्शनल चीज़ें होती हैं, है ना, उसी के संदर्भ में जो है एमसीक्यू पूछे जाते हैं, ठीक है। तंत्रिका तंत्र में, है ना, तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क, ठीक है, मस्तिष्क का रोल काल ज़्यादा रहता है, है ना, मस्तिष्क, मेरुरज्जु और इनसे निकलने वाली तंत्रिकाओं की गणना की जाती है, ठीक है। तो यही ध्यान देंगे। तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका कोशिका मतलब, तंत्रिका कोशिका मतलब न्यूरॉन, है ना, ठीक है, न्यूरॉन, तंत्रिका कोशिका को और क्या कहा जाता है, न्यूरॉन कहा जाता है, है ना। और ये भी बोल सकते हैं कि आ, तंत्रिका तंत्र की अगर इकाई की बात करें, तंत्रिका तंत्र का यूनिट है ना, तंत्रिका तंत्र की इकाई किसे कहा जाता है? तंत्रिका कोशिका को। तंत्रिका कोशिका मतलब न्यूरॉन को, ठीक है। तो ये याद ध्यान देंगे, इस टाइप से भी कई बार इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। इसलिए तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन को, है ना, तंत्रिका तंत्र का क्या कहा जाता है? संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई भी कहा जाता है, ठीक है। मनुष्य के तंत्रिका तंत्र में क्या होते हैं? निम्न अंग होते हैं। क्या क्या? मुख्य रूप से मस्तिष्क, है ना। मुख्य अगर हम अंग की बात करें, मस्तिष्क, ब्रेन की बात करें, ठीक है, तो है ना, मस्तिष्क हो गया, मेरुरज्जु, मेरुरज्जु मतलब स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड, और तंत्रिकाएं और कुछ संवेदी अंग, ठीक है। तो इसके बारे में आगे की क्लास जब हम थ्योरी क्लास लेंगे तब और अच्छे से डिटेल में समझाएंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं कि मनुष्य के तंत्रिका तंत्र में जो निम्न मुख्य अंग होते हैं क्या क्या? मस्तिष्क, मेरुरज्जु, तंत्रिकाएं और संवेदी अंग, ठीक है। और तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क, रीढ़ की हड्डी और तंत्रिकाओं से मिलकर बना होता है। मतलब मस्तिष्क, मेरुरज्जु, तंत्रिकाएं और कुछ संवेदी अंगों के द्वारा इनके क्या हो गया, ये अंग हो गया, ठीक है। आया समझ में? चलिए आज की क्लास स्टार्ट करें। आज का हमारा जो पहला एमसीक्यू है क्या है, देखिए आज का हमारा पहला एमसीक्यू है कि मस्तिष्क का वह कौन सा हिस्सा सांस लेने को नियंत्रित करता है। तो यहाँ बताना है कि मस्तिष्क का वह कौन सा भाग है, है ना, मस्तिष्क का वह कौन सा भाग है, ठीक है, जो सांस लेने की क्रिया को क्या करता है, नियंत्रित करके रखता है, अपने नियंत्रण में रखता है। तो ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन में क्या क्या दिया है, देखिए मस्तिष्क का मध्य भाग, दूसरा में क्या दिया है, मेरी, है ना, मेरु मज्जा, मेरु मज्जा मतलब, मेरु मज्जा मतलब मेडुला, ठीक है। तो मस्तिष्क का मध्य भाग पहला में दिया है, दूसरा में दिया है मेरु मज्जा, और तीसरा में क्या दिया है, मस्तिष्क का अगला भाग, और चौथा में क्या दिया है, अनुमस्तिष्क। तो बताएंगे कि इसमें से क्या आएगा कि मस्तिष्क का कौन सा वह भाग है जो सांस लेने की क्रिया को नियंत्रित करता है। हम सांस जो ले रहे हैं, है ना, हम कभी भी सांस थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं या लंबी लंबी सांसें ले सकते हैं या स्वतः, ठीक है, स्वतः सांस ले सकते हैं। तो इस प्रकार की जो क्रिया है, सांस लेने की जो क्रिया है, है ना, सांस बाहर रहे हैं और अंदर ले रहे हैं, तो क्रिया है सांस की जो है, इसे मस्तिष्क के कौन सा वह भाग है जो नियंत्रित करके रखता है। तो बताएंगे क्या आएगा, मस्तिष्क का मध्य भाग या मेरु मज्जा, मेरु मज्जा को और क्या कहा जाता है, मेडुला, ठीक है, और मस्तिष्क का अगला भाग या अनुमस्तिष्क। बताएंगे क्या आएगा, क्या आएगा, हाँ, मेरु मज्जा, ऑप्शन नंबर बी, मेरु मज्जा मतलब मेडुला, ठीक है, ये बोल सकते हैं मेड्यूला।
मेडुला, है ना। यह जो है मस्तिष्क स्तंभ का नीचे का हिस्सा होता है। क्या होता है? मेडुला जो है मस्तिष्क स्तंभ का नीचे का भाग होता है, जो, जो क्या है ऊपर की ओर, है ना, मस्तिष्क के ऊपर की ओर पोन्स वाली हिस्सा और नीचे की ओर स्पाइनल, दोनों के बीच जो है मेडुला प्रेजेंट होता है ना। तो मेडुला को मेडुला बोल सकते हैं, है ना। तो मेडुला जो है, मेरुरज्जा जो है कहाँ होती है? मस्तिष्क के ऊपर की भाग पोन्स और नीचे की जो भाग है स्पाइनल कॉर्ड, दोनों के बीच जो है मेडुला प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो इसके द्वारा जो है, है ना, मेडुला ही एक ऐसा भाग है जो सांस लेने की क्रिया को नियंत्रित करता है, ये बोल सकते हैं। इस प्रकार से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप बिल्कुल ध्यान देंगे। मेडुला जो है होती है, है ना, मस्तिष्क के भाग में होती है। तो मस्तिष्क के यह, अ, मस्तिष्क के स्तंभ का यह निचले भाग में स्थित होती है। अगर हम मध्य की बात करें तो यह मस्तिष्क की ऊपर की ओर पोन्स और नीचे की ओर स्पाइनल कॉर्ड दोनों के बीच जो है प्रेजेंट होती है। मेडुला में क्या होता है, और अगर हम बात करें, है ना, सांस लेने की, अ, नियंत्रण के साथ साथ, सांस लेने की जो क्रिया है इसको नियंत्रण के साथ साथ क्या होता है, यह हृदय स्पंदन की दर, ठीक है, कुछ कुछ हम कर लेते हैं कि इसका जो अगर हम कार्य की बात करें, ठीक है, हृदय स्पंदन, स्पंदन, एक मिनट, हृदय स्पंदन दन की दर, ठीक है, और साथ ही साथ सांस लेने की क्रिया, ठीक है, सांस लेने की दर, रुधिर वाहिकाओं का क्या, रुधिर वाहिकाओं का व्यास, ये पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, वाहिकाओं, वाहिकाओं का व्यास, ठीक है, रुधिर वाहिकाओं का व्यास, है ना, तो ये ध्यान देंगे, रुधिर वाहिकाओं का व्यास, हृदय स्पंदन का दर, है ना, और क्या क्या, भोजन निगलना, छींकना, खांसना, ये जो सारी क्रिया है, ठीक है, छींकना, ये बोल सकते हैं, छींकना, खांसना, है ना, खांसना और भोजन निगलना, ठीक है, भोजन निगलना एक छींक क्रिया है ना, निगलना, ठीक है, तो भोजन निगलना, ये जो क्रियाएं हैं ये जो है मेरु मज्जा, मेडुला के द्वारा क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है, है ना, मेरु मज्जा के द्वारा क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है। ठीक है, आया समझ में? और, और क्या है, और है जीभ की गति। ठीक, जीभ की गति ना, तो जीभ की गति, तो ये भी, ये जो क्रिया है ये भी मेरु मज्जा के द्वारा क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है। तो याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ें, आया समझ में? फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि आंख की वह संरचना, आंख की वह संरचना जो प्रकाश किरणों को अपरिवर्तित करने और रेटिना पर केंद्रित करने का कार्य करती है, उसे क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, कार्निया, लेंस, पुतली, आइरिस। क्या किया जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है और इसी टाइप से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। ठीक है, तो आंख की वह संरचना जो प्रकाश किरणों को, है ना, आंख की वह संरचना जो प्रकाश किरणों को अपरिवर्तित करने, है ना, अप अपवर्तित करने, सॉरी अपरिवर्तित नहीं है, अपवर्तित करने और रेटिना पर केंद्रित करने का कार्य करती है, रेटिना पर केंद्रित करने का कार्य करती है, उसे कहा जाता है। क्या जाता है बताएंगे? कार्निया, पुतली, आइरिस। ये जो है लेंस क्या है, लेंस का कार्य है ना, लेंस का कार्य है जब किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है भाई, किसी वस्तु का प्रतिबिंब हमारे आंख के रेटिना पर बनता है। और देखेंगे जो प्रतिबिंब है वो सीधा है कि उल्टा, रेटिना पर सीधा या तो उल्टा बनता है। किसी भी जो प्रतिबिंब है उल्टा बनता है जो दिखाई देता है ना, दिखाई देता है। याद रखेंगे यह है वह जो प्रकाश किरणों को अपवर्तित करने रेटिना पर केंद्रित करने का कार्य करती है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है? लेंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लेंस कहा जाता है। यह जो है एक प्रकार का, ये भी बोल सकते हैं कि ये लेंस का परिभाषा है। क्या परिभाषा है? कि अपवर्तित करती है, प्रकाश किरणों क्या करती है? अपवर्तित करती है और रेटिना किसी वस्तु के केंद्रित करने का कार्य करती है। तो ये जो है लेंस के किया जाता है। तो में लेंस है ना, नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़े, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। रैनवियर के नोड, रैनवियर के नोड सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो खाली स्थान में पाया जाता है। तो क्या आएगा? देखिए रैनवियर के सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो खाली स्थान में पाया जाता है। ठीक है, जब हम स्ट्रक्चर की करेंगे, ठीक है, आगे की क्लास में डिटेल से समझेंगे, अभी एमसीक्यू है तो आपको ऑप्शन के हिसाब से यहाँ समझना है, समझने के प्रयास करना है। ठीक है, रैनवियर के नोड रिक्त स्थान होते हैं जो खाली स्थान में जाता है। तो कहाँ पाया जाता है?
ऑप्शन देखिए, माइलिनकृत एक्सोन, दूसरा में क्या दिया है? ग्रंथि कोशिकाओं, है ना, कोशिकाएं, तीसरा में क्या दिया है? ऑस्टियोब्लास्ट, और चौथा में क्या दिया है? कॉन्ड्रोब्लास्ट, ठीक है, कॉन्ड्रोब्लास्ट। क्या आएगा? रेनवियर के नोड्स सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं, क्या होते हैं? अगर आप थ्योरी क्लास ज्वाइन किए होंगे, है ना, थ्योरी पढ़े होंगे तो आपको बिल्कुल ये क्वेश्चन जाएगा। रेनवियर के नोड्स रिक्त स्थान होते हैं जो क्या कहलाता है? तो मतलब जो खाली स्थान में पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? माइलिनकृत एक्सोन, ठीक है, माइलिनकृत एक्सोन, है ना। जब हम स्ट्रक्चर वाले क्लास में पढ़ेंगे तो आपको पूरे डिटेल में समझाया जाएगा, है ना, ये चीज़ बिल्कुल समझ में आ जाएगा आपको अभी, ठीक है। टर्म्स में ध्यान देना कि माइलिनकृत एक्सोन कहा जाता है, ठीक है, ये जो है माइलिनकृत एक्सोन में पाया जाता है, है ना। क्या पाया जाता है? रेनवियर के नोड्स जो सूक्ष्म रिक्त स्थान है जो माइलिन में पाया जाता है, याद रखेंगे। रेनवियर, देखिए रेनवियर के नोड्स श्वान कोशिकाओं के माइलिन, है ना, श्वान कोशिकाओं के माइलिन इंसुलेशन के बीच पाए जाने वाला एक रिक्त स्थान होता है, है ना, होता है जो न्यूरॉन की धुरी को अपवर्तित करते हैं और श्वान कोशिकाओं को ग्लियल कोशिका कहते हैं। जनरली क्या न्यूरॉन, न्यूरॉन सेल है, है ना, तंत्रिका कोशिका होता है वो सेल में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन कुछ जो कोशिका होते हैं, कुछ जो सेल होते हैं, जो कुछ जो न्यूरॉन सेल होते हैं, जो जिसका जो, जो सेल है ग्लियल सेल से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, सेल डिवीजन की क्रिया होती है। आगे इस बारे में चर्चा करेंगे, अभी इतना ही समझना है कि रेनवियर के नोड सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो कहाँ पाई जाती है, माइलिनकृत जोन में पाई जाती है, ठीक है, आया समझ में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? तो यहाँ बताना है कि कौन सा मस्तिष्क का भाग होता है, ठीक है, मस्तिष्क का कौन सा भाग होता है जो विचारों का संग्रह कर जाता है। अगर हम किसी भी चीज़ों के लिए, है ना, किसी भी विषय में किसी भी बात को लेकर अगर किसी चीज़ के लिए हम विचार करते हैं, ठीक है, तो इस विचार करने की जो प्रोसेस है, है ना, विचार करते हैं तो मस्तिष्क के कौन से भाग है जो इस चीज़ का विचारों का नियंत्रण करता है या विचारों का संग्रह करता है। तो यहाँ वही पूछा गया है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में क्या क्या दिया है, सेरिब्रम, दूसरा में क्या दिया है अग्र मस्तिष्क, तीसरा में दिया है अनुमस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क। तो याद रखिए मस्तिष्क को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, ठीक है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पक्र सॉरी पश्च मस्तिष्क। तो को देखिए विचारों का जो संग्रह है वो जो है अग्र मस्तिष्क के द्वारा, ठीक है, याद रखेंगे विचारों का संग्रह। अगर आप ये भाग पूछा है, मस्तिष्क का भाग ही पूछा है, मस्तिष्क का वह कौन सा हिस्सा, तो मस्तिष्क का तीन हिस्सा है, है ना, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। ठीक है, तो मस्तिष्क के अग्र अग्र मस्तिष्क या अग्रभाग जिसको बोल सकते हैं, मस्तिष्क का अग्रभाग, है ना। तो यहाँ क्या किया जाता है, विचारों का संग्रह किया जाता है, विचारों का संग्रह किया जाता है। यह जो है मस्तिष्क के पूरे मस्तिष्क, ओवरऑल अगर हम पूरे मस्तिष्क की बात करें तो अग्र मस्तिष्क जो है 80% भाग में होती है। कितने? 80% भाग में होती है, है ना। ठीक है, मस्तिष्क का मुख्य मुख्य भाग भी इसे कहा जाता है। ठीक है, मस्तिष्क का मुख्य भाग भी इसे कहा जाता है। ठीक है, आया समझ में? तो अग्र मस्तिष्क में क्या होता है, विचारों का संग्रह होता है। चलिए आगे बढ़ें। किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट आता है तो बिल्कुल डाउट को क्लियर करने के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से अंग में मानव शरीर का थर्मोस्टेट निहित होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा अंग है जो मानव शरीर का थर्मोस्टेट निहित होता है, बताएंगे। पीनियल ग्रंथि, है ना, और थायराइड ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या हाइपोथैलेमस। क्या आएगा? मनुष्य का थर्मोस्टेट, मतलब ये समझ लीजिए कि तापमापी नियंत्रण बोल सकते हैं, है ना, या शरीर का ताप नियंत्रण, ठीक है, इसीलिए इसे थर्मोस्टेट कहा गया। थर्मोस्टेट पूछने का है क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा वह है, है ना। कई बार ये रहता है आपको क्वेश्चन है, है ना, और आपका ही है, लेकिन जो पूछने तरीका है अलग है, अलग है कि देखो जी, अगर लाइन टू लाइन अगर आप क्वेश्चन पूछे तो आपसे बन बन सकता है, है ना। तो आपको कंफ्यूजन करने के लिए इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या पूछा है कि इनमें से कौन से अंग में मानव शरीर का थर्मोस्टेट निहित होता है? थर्मोस्टेट मतलब तापमापी, तापमान, ताप नियमन, है ना, ये बोल सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन देखिए, अब ऑप्शन में चलते हैं। ठीक है, पीनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और हाइपोथैलेमस। तो इसमें से क्या आएगा, है ना, सभी को पता है कि हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस क्या है, एक ग्रंथि है। क्या है? एक ग्रंथि है, है ना। और हाइपोथैलेमस ग्रंथि है, इसके द्वारा भी बहुत से ऐसे आ, आ, हमारे शरीर की जो क्रियाएं हैं जो नियंत्रित की जाती है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, आगे चर्चा करेंगे क्वेश्चन पे ही कि हाइपोथैलेमस के द्वारा क्या किया जाता है, शरीर का थर्मोस्टेट निहित होता है या ताप नियमन का जो प्रोसेस, ताप नियमन का जो आ, आ, ये बोल सकते हैं ताप नियमन का जो नियंत्रण है वो हाइपोथैलेमस ग्लैंड के द्वारा होती है, ठीक है। आया समझ में। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क का एक भाग है, विभिन्न कार्यों के, है ना, यह जो है मस्तिष्क का ही भाग है। हाइपोथैलेमस ग्लैंड जो है मस्तिष्क में ही होती है, ठीक है। यह जो है विभिन्न कार्यों के साथ कई छोटे नाभिक होते हैं इसके अंदर, है ना। हाइपोथैलेमस के महत्वपूर्ण कार्यों में से एक तंत्रिका तंत्र को पिट्यूटरी ग्रंथि माध्यम से, ठीक है, अंतःस्रावी तंत्र से जोड़ना, है ना। एक कार्य, मुख्य कार्य अगर हम आ, मान सकते हैं, एक कार्य कई बार एक क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं कि हाइपोथैलेमस के महत्वपूर्ण कार्यों में से जो कार्य, एक कार्य है कि तंत्रिका तंत्र को पिट्यूटरी ग्रंथि के माध्यम से अंतःस्रावी तंत्र से जोड़ना। तो किसका कार्य है ये? हाइपोथैलेमस ग्लैंड का कार्य है, ठीक है। आया समझ में। सभी कशेरुकी दिमाग हाइपोथैलेमस होता है। मनुष्य में यह एक बादाम के आकार की होती है। अगर हम इसकी आकार की बात करें तो बादाम के आकार की जैसा है ना। और हाइपोथैलेमस को तीसरा नेत्र भी कहा जाता है। हाइपोथैलेमस को शरीर का क्या कहा जाता है? तीसरा नेत्र भी कहा जाता है, याद रखेंगे, ठीक है, तीसरा नेत्र, ठीक है। आया समझ में। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि ईसीजी खाली स्थान द्वारा उत्पादित विद्युत बल्बों को महसूस करता है। तो विद्युत बल्बों को महसूस करता है, है ना। हम ये जानते हैं, क्या जानते हैं कि ईसीजी जो है हृदय विकार के लिए, है ना, हृदय की विकृति या हृदय, है ना, हृदय से संबंधित जो जांचें हैं वो ईसीजी, है ना, हृदय के संदर्भ में ही की जाती है, इतना पता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पूछा क्या कि विद्युत बल्बों को महसूस किया जाता है। पूछने का तरीका देखिए क्या है कि ईसीजी खाली स्थान द्वारा उत्पादित विद्युत बल्बों, है ना, या विद्युत बलों को, सॉरी, विद्युत बलों को क्या किया जाता है, महसूस किया जाता है, विद्युत बल, है ना। तो विद्युत बल तो किसके द्वारा, ईसीजी के द्वारा, ईसीजी के द्वारा। तो वह अंग का नाम यहाँ ऑप्शन में दिया है, पेट, मस्तिष्क, गुर्दा, हृदय, है ना। तो पता है कि हृदय, हार्ट का, ठीक है, ईसीजी, है ना, ईसीजी हृदय द्वारा उत्पादित विद्युत बलों को महसूस करता है, ठीक है। तभी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी का क्या किया जाता है, जांच की जाती है, किसका, हृदय का, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ें।
फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐच्छिक क्रिया है? ठीक है, इससे कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐच्छिक और अनैच्छिक, है ना। ऐच्छिक मतलब क्या समझे? ऐच्छिक मतलब जो हमारी इच्छा से होती है, ठीक है, और अनैच्छिक मतलब जो हमारी इच्छा से नहीं होती, जो स्वतः होती है। तो भाई देखिए, ऐच्छिक मतलब अगर हम किसी भी वस्तु को पकड़ रहे हैं, है ना, अगर हम किसी भी वस्तु को पकड़े हैं तो अगर हम छोड़ रहे हैं फिर पकड़ रहे हैं, मतलब ये जो है ऐच्छिक क्रिया है, जिसको हम अपने इच्छा से कर सकते हैं वो ऐच्छिक क्रिया के अंतर्गत आता है, और जिसे हम अपनी इच्छा से नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे यहाँ ऑप्शन देखिए कि ऐच्छिक क्रिया नहीं है, ठीक है, बहुत इजी है। कुर्सी का घूमना या हृदय का धड़कना, पहले बंद करना, किसी वस्तु पर बात करना, क्या आएगा? ऐच्छिक क्रिया नहीं है। हृदय का धड़कना ऐच्छिक क्रिया है क्या, बताइए, है क्या? नहीं है, है ना। हृदय का जो धड़कना है हम अपने इच्छा से इसे बंद कर सकते हैं या हृदय का, ठीक है, तो हृदय की जो गति है, हृदय की जो धड़कना है, ये ऐच्छिक क्रिया नहीं है, ये अनैच्छिक क्रिया, ये हमारी इच्छा अनुसार नहीं होती है, यह जो है स्वतः होती है, ठीक है। इसलिए हृदय का धड़कना जो है ऐच्छिक क्रिया नहीं है, इसके अंतर्गत आता है, है ना। तो यह जो है अनैच्छिक है। अगर बात करें, ठीक है, आया समझ में? तो ऐच्छिक क्रिया अनैच्छिक क्रिया से रिलेटेड कई आ, मतलब पिछले क्लास में भी हम कई एमसीक्यू करा चुके हैं, ठीक है। हृदय का धड़कना ऐच्छिक क्रिया नहीं है, याद रखेंगे, ठीक है। तो ये इस टाइप से क्वेश्चन आपको समझाने के लिए है, है ना, और इसी टाइप से ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ऐसे इजी क्वेश्चन आपको करेक्ट करके ही आना है, ठीक है। मनुष्य में ताप नियमन, देखिए ताप नियमन थर्मो रेगुलेशन का खाली स्थान द्वारा नियंत्रित किया जाता है। बताएंगे क्या आएगा ऑप्शन देखिए, यकृत, दिल, हृदय, हाइपोथैलेमस, फेफड़ा। तो यकृत के द्वारा होता है क्या ताप नियंत्रण, या दिल हृदय के द्वारा, या फेफड़ा के द्वारा? नहीं। तापों का नियंत्रण या ताप या थर्मोस्टेट, जिस पिछले कुछ क्वेश्चन में हम बात किए थे, है ना, ताप का नियंत्रण या तापमापी का नियंत्रण किसका, शरीर का, ठीक है। मनुष्य में ताप नियमन का खाली स्थान द्वारा नियंत्रण किया जाता है या नियंत्रित किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है बताएंगे, क्या आएगा, क्या आएगा? हाँ, हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस क्या है, एक ग्लैंड है, एक ग्रंथि है, ठीक है। इसके द्वारा जो है ताप नियमन का क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है, है ना, ठीक है, आया समझ में। तो इसमें आपको कभी कंफ्यूज नहीं होना है, पूछने का तरीका है ताप नियमन या थर्मोस्टेट, है ना, ठीक है, या तापमापी, तो ये तरीका है क्वेश्चन बनाने का, ठीक है। मतलब वही है कि हाइपोथैलेमस के द्वारा हमारे शरीर के जो तापमान है, है ना, इसका नियंत्रण किया जाता है, ठीक है। हाँ, आप एक कमेंट करके बताएंगे कि मनुष्य के स्वस्थ, है ना, स्वस्थ मनुष्य का तापमान कितना होता है, स्वस्थ मनुष्य का तापमान कितना होता है, ये क्वेश्चन है, बिल्कुल कमेंट में बताएंगे, ठीक है।
स्वस्थ मनुष्य का तापमान, ठीक है, फ़ारेनहाइट में बताना है और सेल्सियस में बताना है, तो दोनों में आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए देखिए, हाइपोथैलेमस ग्रंथि जो है मस्तिष्क का एक मुख्य हिस्सा है, ये भी ठीक है, एक महत्वपूर्ण भाग है, और इसे ही हाइपोथैलेमस को, है ना, क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, हाइपोथैलेमस को तीसरा नेत्र भी कहा गया है, याद रखेंगे, क्या कहा गया है, तीसरा नेत्र भी कहा गया है। देखिए साथ ही साथ क्या होता है, तापमान का तो नियंत्रण करता ही है, ठीक है, पिट्यूटरी ग्रंथि के स्रावण का भूख, ठीक है, इसका मतलब यही है कि पिट्यूटरी ग्रंथि की स्रावण, है ना, भूख, प्यास, ताप, गुस्सा, ठीक है, याद रखेंगे, हमें भूख लग रहा है, गुस्सा आ रहा है, प्यास लग रही है, ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो इसका भी नियंत्रण कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है, ठीक है। ठीक है, डिटेल वाली क्लास में और अच्छे से समझेंगे, है ना, तो अभी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अभी अगर फिर भी डाउट आ रहा है तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस के द्वारा क्या किया जाता है, ताप नियमन किया जाता है, साथ ही साथ भूख, प्यास, ताप, गुस्सा, ये जो है सारी चीज़ों का नियंत्रण जो है हाइपोथैलेमस के द्वारा, है ना, किया जाता है, नियंत्रण का कार्य किया जाता है। अगर ये क्वेश्चन बताना है कि मनुष्य का ताप का, स्वस्थ मनुष्य का जो तापमान होता है वो कितना होता है, कितना होता है, और तो किस, किसमें बताना है, फ़ारेनहाइट में बताना है और सेल्सियस में बताना है, कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मनुष्य, है ना, या मानव मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा बुद्धि, स्मृति, भावनाओं का केंद्र है, ठीक है, ये पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, बुद्धि, स्मृति, भावना, बुद्धि, स्मृति, भावना का केंद्र है। ऑप्शन देखिए, hypothalamus, corpus, cerebrum, mid brain, ठीक है, तो हाइपोथैलेमस, कार्पस, सेरिब्रम या मिड ब्रेन। चलिए बताइए क्या आएगा, क्या आएगा। यहां बताना है कि बुद्धि, ठीक है, बुद्धि, स्मृति और भावना का केंद्र है, ये भी बोल सकते हैं कि नियंत्रण करता है, मतलब बुद्धि, ठीक है, तो ये केंद्र है, है ना, बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र किसे माना गया, किसे कहा गया है, देखिए hypothalamus, corpus, cerebrum, mid brain, क्या आएगा, चलिए बताइए, कमेंट करिए। देखिए hypothalamus, corpus, cerebrum, mid brain, है ना, तो आपको मस्तिष्क का पूरे हिस्से के बारे में नाम पता रहना चाहिए, कार्य पता रहना चाहिए, तभी आप इस टाइप से क्वेश्चन बना पाओगे, ठीक है। तो क्या आएगा, मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा जो बुद्धि, स्मृति, भावनाओं का केंद्र होता है, क्या आएगा, सेरिब्रम, है ना, सेरिब्रम, सेरिब्रम जो है मस्तिष्क का वह हिस्सा है जो बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र होता है, ठीक है, भावनाओं का क्या होता है, केंद्र होता है। इसे प्रोजेनसेफेलॉन भी कहते हैं। सेरिब्रम को क्या कहा जाता है, प्रोजेन, प्रोजेन सिफलान, ठीक है, याद रहेगा, प्रोजेन सिफलान भी कहते हैं। पूछा गया क्वेश्चन है, सेरिब्रम को और क्या कहा जाता है? प्रोजेनसिफलान कहा जाता है, ठीक है। यह जो है मुद्रा समन्वय संतुलन ऐच्छिक पेशियों की गतियों इच्छाओं का नियंत्रण करता है। तो याद रखेंगे, देखिए है ना, संतुलन ऐच्छिक पेशियों की गतियों का क्या करता है? नियंत्रण करता है सेरिब्रम, है ना। सेरिब्रम जो है ऐच्छिक क्रियाओं का या ऐच्छिक पेशियों की गतियों का क्या किया जाता है? इसके द्वारा नियंत्रण किया जाता है। इसका मुख्य कार्य क्या है? इसका मुख्य कार्य है शरीर का संतुलन बनाए रखना। संतुलन बनाए रखना सेरिब्रम का क्या है मुख्य कार्य? स से संतुलन, ठीक है, याद रहेगा। ये पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए आपको बिल्कुल ध्यान देना है कि सेरिब्रम का जो मुख्य कार्य है वो क्या है? शरीर का संतुलन, ठीक है। यह शरीर के ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण करता है। तो इस टाइप से भी पूछ लिया जाता है, है ना। जहां संतुलन की बात करें तो शरीर का संतुलन जो है सेरिब्रम के द्वारा, है ना, ठीक है, शरीर का संतुलन का कार्य सेरिब्रम के द्वारा किया जाता है। और ऐच्छिक पेशियों का, है ना, मुख्य रूप से, ठीक है, ऐच्छिक पेशियों का संकुचन, संकुचन, है ना, संकुचन, सिकुड़ना, फैलना, ठीक है, या संकुचित होने वाली जो क्रिया है वो इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, ठीक है, ऐच्छिक पेशियों के द्वारा। जिस पेशी को, है ना, ठीक है, इच्छा अनुसार कार्य कराई जाती है, ठीक है, हम्म, बिल्कुल ठीक है। चलिए आया समझ में, ठीक है। बुद्धि, बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र सेरिब्रम को कहा जाता है। साथ ही साथ शरीर का जो संतुलन है, है ना, तो शरीर का संतुलन जो है सेरिब्रम के द्वारा नियंत्रण में किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारी आंखों में लेंस का काम क्या होता है? क्या होता है भाई? आंखों को ढकना या मस्तिष्क को, मस्तिष्क के छवियों के संदेश, है ना, मस्तिष्क को छवियों का संदेश भेजना। दूसरा में क्या है? आंख की फोकस दूरी को बदलना। और चौथा में क्या है? चोट से आंखों की सुरक्षा करना। तो हमारी आंखों में लेंस का काम बताना है कि हमारी आंख में जो लेंस है उसका जो कार्य है वो क्या है, क्या है, क्या आएगा? हम्म, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, आंख की फोकस दूरी को बदलना, ठीक है, आंख की फोकस दूरी को बदलने का कार्य लेंस के द्वारा की जाती है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
अगर हम लेंस का कार्य पूछें तो आंख की फोकस दूरी को बदलना, है ना, ये भी तो कार्य है, ठीक है। चलिए, जब किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश की जो किरणें होती है, है ना, कॉर्निया पर पहुंचती है तो क्या होता है, अपवर्तित होकर ये जो है नेत्र में प्रवेश करती है। नेत्र में कहाँ प्रवेश करती है, जब नेत्र में प्रवेश करती है तो रेटिना पर जो है वस्तु का एक उल्टा प्रतिबिंब बनता है जो हमारी आंखों से सीधी दिखाई देती है, ठीक है, आया समझ में। तो आंख की जो फोकस दूरी का बदलने का ही तो कार्य हो रहा है, ठीक है, जो फोकस दूरी है उसको बदलने का ही तो कार्य हो रहा है। तो यह जो है आंखों में लेंस का कार्य क्या है, आंख की फोकस दूरी को बदलना। आया समझ में। हम्म, चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि सामान्य आंख के लिए, ठीक है, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी खाली स्थान है। सभी को पता है क्या आएगा, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं क्या आएगा। देखिए ऑप्शन नंबर पहला, ऑप्शन नंबर पहला में क्या क्या दिया है, देखिए ऑप्शन नंबर पहला में दिया है पंद्रह सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर, फिर तीस सेंटीमीटर। क्या आएगा, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी खाली स्थान है। क्या आएगा, हम्म, क्या आएगा, देखिए आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी खाली स्थान है। क्या आएगा, देखिए किसी भी वस्तु को हम सबसे न्यूनतम दूरी मतलब कम दूरी पे, है ना, जो किसी वस्तु को अगर हमको देखना है तो वह कितनी दूरी पर रहेगा, सबसे कम दूरी बताना है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी बताना है पंद्रह सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर। तो याद रखेंगे बीस सेंटीमीटर है ना, सॉरी पच्चीस सेंटीमीटर, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है ना, ट्वेंटी फाइव सी एम, ठीक है। तो 25 सेंटीमीटर की दूरी पे अगर कोई वस्तु रखी है तो उसको हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। अगर वो उससे भी नज़दीक है ना, अगर इससे भी और कम की दूरी पे रहे तो वो हमें स्पष्ट दिखाई नहीं देगी, ठीक है, इससे स्पष्ट दिखाई नहीं देगी। फिक्स अगर हम बात करें तो 25 सेंटीमीटर की दूरी पर ही अगर कोई वस्तु रखी रही होगी तो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे सकती है। तो याद रखेंगे 25 सेंटीमीटर है ना। तो सामान्य आंख के लिए जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है वो कितनी है, 25, ठीक है, 25 सेंटीमीटर। आया समझ में, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा आंख का एक विकार है। इसमें से बताना है आंख का कौन सा विकार है, है ना, कौन सा डिसऑर्डर है। तो बताएंगे गठिया, साइनस, पीलिया या निकट दृष्टि दोष। जेड नहीं है, ये दोष है, ठीक है, क्या है, दोष है। दृष्टि है ना। गठिया, साइनस, पीलिया, निकट दृष्टि दोष बताएंगे क्या आएगा। आंख का एक विकार है, तो गठिया आंख का, आंख से संबंधित है क्या? नहीं है। गठिया जोड़ का दर्द है, है ना, जो नसों में क्या होता है, यूरिक एसिड, ठीक है, यूरिक एसिड के जमाव के कारण यह जो है होती है, यह जो विकार होती है, ठीक है, है ना। और साइनस, पीलिया, निकट दृष्टि, तो ये आपको पता है कि निकट दृष्टि दोष भी एक क्या है, एक विकार है, है ना। निकट दृष्टि दोष एक विकार है जिसमें देखने, देखने में समस्या होती है, ठीक है। तो निकट दृष्टि दोष जो है आंख से रिलेटेड है, इसलिए आंख का एक विकार है, इसे डिसऑर्डर बोल सकते हैं, है ना, डिसऑर्डर, ठीक है, या एक बीमारी बोल सकते हैं। आया समझ में? चलिए अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन बताना है, है ना। आपको पता रहना चाहिए कि हमारे मस्तिष्क का वजन कितना होता है, कितना होता है, 1800 से 2000 या 1200 से, ठीक है, 1200 से 1400 या 120 से 140 या 250 से 300 ग्राम। तो इसमें से बताना है कि मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन कितना होता है, कितना होता है, 1350, ठीक। तो यहाँ बताना है, ऑप्शन में दिया है कि बारह सौ, 1200 से 1400, तो दोनों के बीच में है ना, तो ये औसतन है, क्या है, औसतन है, तो 1200 से 1400 ये जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी 1200 से 1400, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो न्यूरॉन के बीच का स्थान होता है, दो न्यूरॉन के बीच का स्थान क्या होता है, तो दो न्यूरॉन या दो तंत्रिका सेल, है ना, दो तंत्रिका कोशिका ये बोल सकते हैं, दोनों के बीच का स्थान क्या होता है, क्या होता है, सिनेप्स, प्रमस्तिष्क, मेरुद्रव या डेंड्राइट या एक्सॉन, क्या रहेगा। देखिए स्ट्रक्चर देखे हो तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा कि दो न्यूरॉन सेल के बीच की जो स्थान होती है उसे क्या कहा जाता है या क्या कहलाता है, ठीक है, क्या आएगा, हाँ सिनेप्स, बिल्कुल सही है। चलिए ऑप्शन नंबर पहला सिनेप्स, दो न्यूरॉन के बीच का स्थान सिनेप्स होता है, ठीक है। न्यूरॉन एक क्या है, एक सूक्ष्मदर्शी संरचना से दिखाई देने वाला भाग होता है, सॉरी एक सेल है, है ना, सेल है, न्यूरॉन सेल है ना, मस्तिष्क का संरचनात्मक और क्रियात्मक, ठीक है, हाँ। न्यूरॉन एक सूक्ष्मदर्शी संरचना जो तीन भागों से मिलकर बना होता है, तीन भागों से मिलकर बना होता है। तंत्रिका आवेगों का एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन, कुछ चीज समझेंगे कि तंत्रिका आवेगों का एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन, है ना, तक संचरण सिनेप्सिस द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है, सिनेप्सिस द्वारा होता है। एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक, है ना। अगर संचरण की बात करें तो किसके द्वारा होता है? सिनेप्सिस के द्वारा होता है, ठीक है, सिनेप्सिस के द्वारा होता है। एक सिनेप्स का निर्माण पूर्व सिनेप्टिक न्यूरॉन तथा पक्ष सिनेप्टिक न्यूरॉन की झिल्ली द्वारा होती है। अगर सिनेप, सिनेप्सिस या सिनेप्स का निर्माण अगर हम देखें तो किसके द्वारा होता है? सिनेप्स का निर्माण सिनेप्टिक, है ना, पूर्व में स्थित सिनेप्टिक न्यूरॉन के द्वारा, पहले से बने सिनेप्टिक न्यूरॉन के द्वारा, और पक्ष मतलब बाद में बने सिनेप्टिक न्यूरॉन की झिल्ली के द्वारा क्या होती है, है ना, सिनेप्स का निर्माण होता है, ठीक है, आया समझ में। तो यहाँ जो है दो न्यूरॉन के बीच का स्थान जो है क्या कहलाता है, क्या होता है? सिनेप्स होता है, है ना, सिनेप्सिस भी बोल सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर पहला ही सही है, ठीक है, या सिनेप्सिस भी बोल सकते हैं। आया समझ में। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है, ऑलफैक्ट्री शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर पहला में दिया है श्रवण, दूसरा में दिया है स्पर्श, तीसरा में दिया है दृष्टि, चौथा में दिया है गंध। किससे संबंधित है? ऑलफैक्ट्री शब्द जो है किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? याद रखेंगे गंध से संबंधित है। जो ऑलफैक्ट्री शब्द है वो गंध से संबंधित है, है ना, गंध, ठीक है, आया समझ में। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एक न्यूरॉन के कोशिका रखना को क्या कहते हैं? एक न्यूरॉन के कोशिका रखना को क्या कहते हैं, है ना, न्यूरॉन की जो कोशिका है, है ना, उसे उसके रख रखाव या रखना को क्या कहा जाता है? पेरी पेरिकैरियन कहा जाता है, या डेंड्राइन कहा जाता है, या ध्यान धान से कहा जाता है, या शोमा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक न्यूरॉन के कोशिका रखना को कहा जाता है सोमा, ठीक है, शब्द को ध्यान, ठीक है, ये पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, कि एक न्यूरॉन के एक न्यूरॉन के कोशिका रखना को क्या कहा जाता है? सोमा कहा जाता है, याद रहेगा, सोमा कहा जाता है, ठीक है। चलिए आज की क्लास इतना ही। जय हिंद।